हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे कि ZENIQCoin के अंदर आप अपनी KYC किस प्रकार से कंप्लीट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले डिस्क्लेमर, मैं यहाँ पर कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ। ये जो भी वीडियो है आपको एक एजुकेशन पर्पज़ के रिगार्डिंग बनाए जा रहे हैं। आप किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर जो भी इन्वेस्टमेंट करते हो अपनी रिसर्च और अपनी एनालाइज के अनुसार करें। चैनल आपको किसी भी प्रकार के लॉस या प्रॉफिट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता है। फ्रेंड्स, जो भी आपने अपना जेनिक का अकाउंट क्रिएट किया हुआ है, सबसे पहले आपको अपना अकाउंट को ओपन कर लेना है। जैसे आप अपना अकाउंट को ओपन करोगे तो सबसे पहले आपको वहाँ पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा KYC का। आपने उसके ऊपर क्लिक करके आप अपना KYC जो प्रोसेस है वो कर सकते हो। अगर आपके पास में आपको नोटिफिकेशन शो नहीं करता तो आपको सिंपल अपना अकाउंट ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको जो ये मेनू के ऊपर जाना है। मेनू के ऊपर यहाँ पर आपको जैसे बैलेंस दिखाई दे रहा है ना, आपने बैलेंस के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप बैलेंस के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो ये एक ऑप्शन है डिपॉजिट सेपा, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको देखिए ये दिखाई दे रहा है इंटर KYC डाटा, तो आपने इस इंटर KYC डाटा के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपसे ये डिटेल मांगेगा, आपने अपनी डिटेल चेक भी कर लेनी है, जो आपने अपना फर्स्ट नाम, लास्ट नेम और जो आपने नेशनलिटी है, जो चीज़ें भरी हुई हैं अगर आपकी सही है तो इनको आपने चेंज नहीं करना है। उसके बाद में नीचे आपको एक, जैसे आप टाइप के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके पास में दो ऑप्शन मिलेंगे, एक पासपोर्ट का, एक नेशनल आइडेंटिफिकेशन का। अगर आपके पास में पासपोर्ट है तो आप पासपोर्ट के ऊपर क्लिक कीजिए, लेकिन अगर आपके पास में पासपोर्ट नहीं है तो आप अपने नेशनल आईडी के ऊपर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में यहाँ पर जो आपका नेशनल आईडी का जो नंबर है, आपने यहाँ पर वो नंबर आपने सेलेक्ट कर देना है। जैसे सपोज कीजिए हम आधार कार्ड से KYC कर रहे हैं तो आपको अपने आधार कार्ड का जो नंबर है वो यहाँ पर आपने फिल कर देना है। उसके बाद में जो नेक्स्ट ऑप्शन है, जैसे आप अपना आधार कार्ड का नंबर डाल दोगे, उसके बाद में जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आपसे पूछ रहा है एक्सपायरी डेट। अगर आप पासपोर्ट से कर रहे हो तो पासपोर्ट के ऊपर एक्सपायरी डेट होती है, आपने वो डेट डाल देनी है। लेकिन अगर आप आधार कार्ड से कर रहे हो तो यहाँ पर आपको इसको ब्लैंक छोड़ देना है और इसके ऊपर क्लिक करके आपने कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देना सिम। ये आपको जो एक पॉपअप आएगा इसको आपने पढ़ लेना है और उसके बाद में नीचे आई कन्फर्म के ऊपर क्लिक करके इसने को आपने प्रोसेस कर देना है और ये यहाँ पर आपका जो डाटा है ये आपका डन हो जाएगा, आपकी जो KYC है ये अप्रूवल हो जाएगी।
ओके फ्रेंड्स, बिल्कुल सिंपल सा ऑप्शन है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी ने मल्टीपल अपने अकाउंट बनाए हुए हैं तो उसको एक ही नाम से सभी अकाउंटों के ऊपर KYC नहीं होगी, आप एक ही अकाउंट के ऊपर एक व्यक्ति की KYC कर सकते हो। उसके बाद में अगर आप के मल्टीपल अकाउंट हैं तो आपके घर के ऊपर जो भी व्यक्ति है आप उससे उसकी KYC कर सकते हो। ओके, तो मल्टीपल अकाउंट के ऊपर आपने KYC नहीं करनी है एक ही नाम से। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अगर फिर भी आपको कोई चीज़ें समझ में नहीं आए तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मोबाइल नंबर मिल जाएगा, आप उसके ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Okay friends, thank you.